दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भारत एवं विश्व के खनिज उत्पादन के नवीनतम आंकड़ों से संबंधित प्रश्न अवश्य ही पूछे जाते हैं। इसके अंतर्गत इस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं कि भारत में कोयला या लौह अयस्क उत्पादन में शीर्ष उत्पादक राज्य कौन है, अथवा किस राज्य में कच्चे तेल के भंडार सर्वाधिक मात्रा में हैं, या फिर तांबे के अयस्क उत्पादक राज्यों का अवरोही क्रम क्या है। इसी के दृष्टिगत आज की वीडियो में प्रस्तुत है नवीनतम आंकड़ों पर आधारित भारत का खनिज उत्पादन और भंडार। इसमें हम जानेंगे खनिज उत्पादन में भारत के शीर्ष एवं अग्रणी राष्ट्रों का क्रम। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सबसे पहले खनिज उत्पादन और भंडार में हम कोयला उत्पादन पर आते हैं। देखिए दोस्तों, कोयला उत्पादन में जो हमारे राज्यों का क्रम है उसमें प्रथम स्थान पर कोयला उत्पादन में छत्तीसगढ़ है, दूसरे स्थान पर उड़ीसा और झारखंड का स्थान तीसरा है। तो देखिए कोयला महत्वपूर्ण खनिज है जिसमें छत्तीसगढ़ हमारा पहले स्थान पर है, उड़ीसा दूसरे और झारखंड का स्थान तीसरा है, जबकि कोयला भंडार की दृष्टि से झारखंड पहले स्थान पर, उड़ीसा दूसरे स्थान पर और छत्तीसगढ़ तीसरे स्थान पर है। तो देखिए कोयला उत्पादन बहुत अच्छे से आप तैयार करिएगा, क्योंकि परीक्षाओं में कोयला और लौह अयस्क से संबंधित प्रश्न हर बार पूछे जाते हैं। तो कोयला उत्पादन में नवीनतम आंकड़े जो हमारे पास हैं उसमें छत्तीसगढ़ शीर्ष स्थान पर, दूसरे स्थान पर उड़ीसा, तीसरे पर झारखंड है, जबकि भंडार की दृष्टि से झारखंड पहले, ओडिशा दूसरे और छत्तीसगढ़ तीसरे स्थान पर है। आइए देखते हैं दोस्तों बॉक्साइट अयस्क के उत्पादन में। बॉक्साइट उत्पादन में जो भारत के राज्यों का क्रम है वो किस प्रकार से है। दोस्तों बॉक्साइट के उत्पादन में ओडिशा जो है हमारा शीर्ष स्थान पर है, यानी पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर झारखंड और तीसरे स्थान पर गुजरात है। बॉक्साइट उत्पादन में उड़ीसा पहले, झारखंड दूसरे और गुजरात तीसरे स्थान पर है। और भंडार की दृष्टि से देखा जाए तो बॉक्साइट भंडार में उड़ीसा का ही पहला स्थान है, आंध्र प्रदेश दूसरे स्थान पर और गुजरात का स्थान तीसरा है। तो बॉक्साइट उत्पादन में और उत्पादन और भंडारण में बॉक्साइट के उड़ीसा शीर्ष स्थान पर है। उत्पादन में उड़ीसा पहले, झारखंड दूसरे और गुजरात तीसरे स्थान पर है, जबकि बॉक्साइट के भंडार की दृष्टि से उड़ीसा का स्थान पहला है। अब आइए देखते हैं दोस्तों लौह अयस्क उत्पादन में। लौह अयस्क के उत्पादन में उड़ीसा पहले स्थान पर है, छत्तीसगढ़ दूसरे स्थान पर और कर्नाटक तीसरे स्थान पर है। तो देखिए लौह अयस्क उत्पादन में भी उड़ीसा का पहला स्थान है, छत्तीसगढ़ दूसरे और कर्नाटक तीसरे पर। दोस्तों लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से देखा जाए तो लौह अयस्क के मुख्य रूप से दो प्रकार हैं, मैग्नेटाइट और हेमेटाइट। मैग्नेटाइट जो लौह अयस्क के भंडार हैं उसमें कर्नाटक शीर्ष पर, आंध्र प्रदेश दूसरे और राजस्थान तीसरे स्थान पर है। जबकि हेमेटाइट अयस्क के भंडारण की दृष्टि से देखा जाए तो उड़ीसा पहले, झारखंड दूसरे और छत्तीसगढ़ तीसरे स्थान पर है। तो देखिए लौह अयस्क उत्पादन में उड़ीसा शीर्ष राज्य है। आइए देखते हैं दोस्तों ताम्र अयस्क के उत्पादन को। तो कॉपर अयस्क जो है या तांबे के अयस्क के उत्पादन में मध्य प्रदेश पहले स्थान पर, दूसरे पर राजस्थान और तीसरे स्थान पर झारखंड है। जबकि ताम्र अयस्क भंडार में राजस्थान प्रथम पर है, द्वितीय पर झारखंड और तीसरे स्थान पर मध्य प्रदेश है। तो देखिए दोस्तों ताम्र अयस्क उत्पादन में मध्य प्रदेश पहले स्थान पर, राजस्थान दूसरे और झारखंड तीसरे पर है। जबकि ताम्र अयस्क के भंडार की भंडारण के बारे में देखा जाए तो ताम्र अयस्क के भंडार सर्वाधिक राजस्थान में, उसके बाद झारखंड और फिर मध्य प्रदेश में है। स्वर्ण उत्पादन के आंकड़े देखते हैं दोस्तों। स्वर्ण उत्पादन आप जानते हैं कि सर्वाधिक मात्रा में कर्नाटक से होता है, तो कर्नाटक हमारा स्वर्ण उत्पादन में शीर्ष राज्य है और झारखंड दूसरे स्थान पर है। जबकि स्वर्ण भंडार की दृष्टि से कर्नाटक प्रथम स्थान पर, राजस्थान दूसरे और आंध्र प्रदेश का तीसरा स्थान है। तो स्वर्ण उत्पादन का अधिकतर हिस्सा जो है कर्नाटक से प्राप्त होता है, दूसरे स्थान पर झारखंड है, जबकि स्वर्ण भंडार की दृष्टि से कर्नाटक शीर्ष पर, दूसरे पर राजस्थान और तीसरे पर आंध्र प्रदेश आता है। स्वर्ण के बाद आइए देखते हैं सिल्वर प्रोडक्शन यानी चांदी उत्पादन में। तो दोस्तों चांदी के उत्पादन में शीर्ष राज्य राजस्थान है और दूसरे पर कर्नाटक आता है, जबकि चांदी भंडारण में राजस्थान, झारखंड और आंध्र प्रदेश क्रमशः पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर आते हैं। तो चांदी उत्पादन में राजस्थान प्रथम स्थान पर, दूसरे पर कर्नाटक है। चांदी भंडारण की दृष्टि से राजस्थान पहले स्थान पर, झारखंड दूसरे और आंध्र प्रदेश का तीसरा स्थान है। अगला जो आंकड़ा है दोस्तों अभ्रक उत्पादन में। दोस्तों अभ्रक उत्पादन में भारत शीर्ष राष्ट्रों में शामिल है दुनिया के, और भारत में अभ्रक का जो अधिकतम उत्पादक राष्ट्र रा, राज्य है वो आंध्र प्रदेश है। तो सर्वाधिक मात्रा में भारत में अभ्रक का उत्पादन आंध्र प्रदेश राज्य से होता है, दूसरे स्थान पर राजस्थान है। तो अभ्रक उत्पादन में आंध्र प्रदेश हमारा शीर्ष राज्य है और दूसरे पर राजस्थान है। दोस्तों कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के उत्पादन से संबंधित कई प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर कच्चे तेल के उत्पादन में अगर राज्यों की बात करें तो पहले स्थान पर राजस्थान है। कच्चा तेल या क्रूड ऑयल के उत्पादन में राजस्थान हमारा शीर्ष राज्य है, दूसरे पर गुजरात है और तीसरे स्थान पर असम है। देखिए कच्चा तेल उत्पादन में राजस्थान, गुजरात और असम है।
जबकि कच्चा तेल भंडारण की दृष्टि से पहले स्थान पर असम, दूसरे पर गुजरात और तीसरे पर राजस्थान है। तो देखिए एकदम उल्टा क्रम है। उत्पादन में राजस्थान पहले पर है, दूसरे पर गुजरात और तीसरे पर असम है, जबकि भंडारण में असम पहले पर है, गुजरात दूसरे पर और राजस्थान तीसरे पर। दोस्तों कच्चा तेल उत्पादन जो क्रूड ऑयल उत्पादन होता है उनमें सर्वाधिक उत्पादन जो है वो अपतटीय क्षेत्रों में होता है। राज्यों में कच्चा तेल उत्पादन में शीर्ष राजस्थान है, लेकिन इसका सर्वाधिक उत्पादन अपतटीय क्षेत्रों में यानी समुद्री तट वाले क्षेत्रों में होता है। और दोस्तों पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन बॉम्बे हाई से होता है। तो याद रखिएगा पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन बॉम्बे हाई से किया जाता है। और देश में ऑयल रिफाइनरी यानी तेल शोधनशालाएं कितनी हैं? तो दोस्तों अपने देश में कुल तेईस तेल शोधनशालाएं हैं। देखिए तेल शोधनशाला या ऑयल रिफाइनरी जिसमें से 18 जो है ये सार्वजनिक क्षेत्र में, दो संयुक्त क्षेत्र में और तीन निजी क्षेत्र में हैं। तो कुल मिलाकर देश में तेईस तेल शोधनशालाएं हैं, 18 सार्वजनिक क्षेत्र में, दो संयुक्त क्षेत्र यानी सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की भागीदारी में और तीन निजी क्षेत्र में हैं। और निजी क्षेत्र में दोस्तों रिलायंस की ऑयल रिफाइनरी सबसे बड़ी है। तो कच्चा तेल उत्पादन में राजस्थान शीर्ष पर, गुजरात दूसरे पर, असम तीसरे पर है। दोस्तों भंडार की दृष्टि से असम पहले पर, गुजरात दूसरे और राजस्थान का स्थान तीसरा है। देश में सर्वाधिक कच्चा तेल का उत्पादन अपतटीय क्षेत्रों से होता है। पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन बॉम्बे हाई से किया जाता है। और देश में ऑयल रिफाइनरी यानी तेल शोधनशालाओं की संख्या तेईस है, जिसमें अट्ठारह सार्वजनिक क्षेत्र में, दो संयुक्त क्षेत्र में और तीन निजी क्षेत्र में स्थित हैं। आइए देखते हैं दोस्तों प्राकृतिक गैस के उत्पादन में। तो प्राकृतिक गैस के उत्पादन के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार असम का शीर्ष स्थान है, यानी प्राकृतिक गैस या नेचुरल गैस के उत्पादन में सबसे अधिक उत्पादन असम करता है, दूसरे पर त्रिपुरा और तीसरे पर राजस्थान है। जबकि प्राकृतिक गैस के भंडारण की दृष्टि से असम पहले पर, आंध्र प्रदेश दूसरे और राजस्थान तीसरे स्थान पर आता है। तो देख लीजिए दोस्तों प्राकृतिक गैस भी अपतटीय क्षेत्रों से ही सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। ऑयल या पेट्रोलियम वाले पेट्रोलियम पाए जाने वाले स्थानों से प्राकृतिक गैस भी अधिक मात्रा में उत्पादित होता है। अपतटीय क्षेत्रों से इसकी भी सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। लेकिन राज्यों की बात करें तो इसमें असम शीर्ष स्थान पर है प्राकृतिक गैस के उत्पादन में, त्रिपुरा दूसरे और राजस्थान तीसरे पर। जबकि गैस भंडार या नेचुरल गैसेज के भंडारण की दृष्टि से असम पहले, आंध्र प्रदेश दूसरे और राजस्थान तीसरे स्थान पर है।
दोस्तों उसके अलावा, इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें देखिए, भारत में हीरा यानी डायमंड के भंडार की दृष्टि से मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ का स्थान आता है। हीरा भंडार सर्वाधिक मध्य प्रदेश में है, दूसरे स्थान पर आंध्र प्रदेश और तीसरे स्थान पर हीरा भंडारण में छत्तीसगढ़ है। लेकिन हीरे का उत्पादन केवल मध्य प्रदेश में पन्ना जिले से होता है। तो देखिए, हीरे के भंडारण मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है, लेकिन हीरे हीरे का जो उत्पादन है वो केवल मध्य प्रदेश में होता है। दूसरा है लिग्नाइट, ये कोयले का एक प्रकार है दोस्तों। लिग्नाइट उत्पादन में शीर्ष राज्यों में तमिलनाडु, गुजरात और राजस्थान है और लिग्नाइट का सर्वाधिक भंडार तमिलनाडु में पाया जाता है। तो लिग्नाइट उत्पादन में दोस्तों शीर्ष राज्य तमिलनाडु है। अगला है दोस्तों, देश में कुल जिप्सम और फायर क्ले के उत्पादन में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो ये है गुजरात। देखिए, देश में कुल जिप्सम और फायर क्ले के उत्पादन में गुजरात शीर्ष राज्य पर है। और इसी तरह अगर जो ग्रेफाइट के भंडारण में शीर्ष राज्य की बात करें तो ग्रेफाइट भंडारण में शीर्ष राज्य पर अरुणाचल प्रदेश है, जबकि ग्रेफाइट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य ओडिशा और झारखंड है। तो देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ग्रेफाइट ग्रेफाइट भंडारण में अरुणाचल प्रदेश शीर्ष स्थान पर है, जबकि ग्रेफाइट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्यों में उड़ीसा और झारखंड है। तो ग्रेफाइट का सर्वाधिक उत्पादक राज्य जो है वो हमारा उड़ीसा है। मैग्नीज, दोस्तों मैग्नीज अयस्क के उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन से हैं? तो देखिए, मैग्नीज अयस्क के उत्पादन में शीर्ष राज्य हमारा मध्य प्रदेश, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र और तीसरे पर ओडिशा है, जबकि मैग्नीज के सर्वाधिक भंडार ओडिशा में है। तो देखिए, मैग्नीज अयस्क के उत्पादन में शीर्ष पर मध्य प्रदेश, दूसरे पर महाराष्ट्र और तीसरे पर उड़ीसा है, जबकि मैग्नीज अयस्क के सर्वाधिक भंडार उड़ीसा में है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो भारत में खनिज उत्पादन और भंडारण के आंकड़े। इसमें हमने देखा कि भारत में विभिन्न खनिजों के उत्पादन और भंडार के मामले में कौन से राज्य शीर्ष पर, द्वितीय स्थान पर और तृतीय स्थान पर हैं। और ये वीडियो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आर्थिक आंकड़े या समसामयिक जो आंकड़े होते हैं उसके अंतर्गत ये वीडियो बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। आगे आने वाली विभिन्न परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ एआरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी परीक्षा, इसके अलावा हाईकोर्ट समीक्षाधिकारी परीक्षा के साथ साथ उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा में जो सामान्य अध्ययन का पोर्शन होता है उसके लिए भी ये वीडियो बहुत ही उपयोगी है। तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।
नमस्कार।